हेलो, नमस्कार जी ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਹਾਂ railway group d ਦੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। चलो जी, पहले बात करते हैं, पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है हमारे पास? पहला क्वेश्चन है, यदि एक हवाई जहाज 4000 मीटर की दूरी तय करता है और किया गया कार्य 20,000 जूल है, जब भी कार्य की बात करते हैं तो उनके यूनिट्स जूल होते हैं, ठीक है, तब उस पर लगाया गया बल कितना होगा? तो याद रखना जी, जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आता है तो एक ही फॉर्मूला यूज होता है, दैट इज, कौन सा फॉर्मूला है वो हमारे पास होता है work done, work done, work done is equal to force into distance, और हमारा डिस्टेंस मतलब दूरी, और ये है बल, और ये हमारी दूरी, कितनी दूरी हुई है, और वर्क डन है हमारा कार्य कितना हुआ है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या दे रखा है, हमारे पास पहली बात तो कार्य की बात करी जाए तो हमारे कार्य दे रखा है 20,000 जूल। जहाँ पे जूल वर्ड आ गया आपको याद रखना है वो कार्य की बात हो रही है, एनर्जी की बात हो रही है, ऊर्जा की बात हो रही है। तो यहाँ पे हमारे पास कार्य कितना है, 20,000 जूल, 20,000 जूल रख दिया हमने। और बल की बात करनी है, बल फाइंड आउट करना है, और दूरी हमें दे रखी है जी 4000 मीटर, तो 4000 मीटर यहाँ पे भर देते हैं, 4000 मीटर, और यहाँ पे बल फाइंड आउट करना है, बल को ढूंढना है। तो बल को ढूंढोगे तो आपने क्या करना है, डिवाइड कर देना। आपके पास क्या आएगा, 20,000 अपॉन 4000 करोगे तो क्या आएगा आपके पास, कट के आपके पास 5 न्यूटन आएगा। और हमेशा याद रखना, जो बल की बात करी जाए, फोर्स की बात करी जाए, तो उसका यूनिट है न्यूटन। चलो जी, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, और ये हमारा 2018 में क्वेश्चन आ रखा है। अब दूसरे क्वेश्चन की तरफ जाते हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलो जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास 1 किलोवाट आवर। जब भी हम बिजली का बिल देखते हैं घर में तो हमें हमेशा ही याद रखना है, हमारा बिल आता है किलोवाट आवर में, 1 किलोवाट आवर। तो अब ये बात समझते हैं, किलोवाट आवर को अगर एनर्जी में ट्रांसफर करा जाए, ऊर्जा में कन्वर्ट करना हो, बदला जाए, तो कितनी ऊर्जा निकलती है। तो क्या है, 1 किलोवाट आवर कितने की इक्वल है, 3.6 into ten to power five joule, 3.6 into ten to power minus six joule, या 3.6 into ten to power six joule, ठीक है, 6 जूल है ना, 3.6 into ten to power minus five joule. और ये क्वेश्चन आपका बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चंस में आ रखा है। 2018 की देखो कितनी सारी शिफ्ट में आ चुका है, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका आंसर क्या है हमारे पास बच्चे, इसका आंसर है आपका सी आंसर, दैट इज 1 किलोवाट आवर आपका है 3.6 into ten raise to power six joule के बराबर है। और ये चीज याद रखनी है, आपके घर की बिजली का बिल सब किलोवाट आवर में आता है, जनरली आपने देखा है, है ना। चलो जी, इसका हमारा सही आंसर है Three point six into ten to power six joule. चलो जी, अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास एक किलोवाट आवर कितने की इक्वल है, कितने के बराबर होता है एक किलोवाट आवर? तो हमारे पास किलो से याद रखना है, हज़ार की बात करते हैं। किलो से क्या याद रखना है, हज़ार की बात करें, वॉट पीछे लगा हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं, हमें नहीं भी आता आंसर तब भी मार्क करेंगे। क्या है, सौ वाट होगा, दस वाट होगा, दस हज़ार होगा या हज़ार वाट होगा। तो हमें सीधा सीधा पता है किलो का मतलब है, किलोग्राम के बारे में ही पता है ना, तो किलोग्राम में क्या होता है, किलो से हम याद करते हैं हज़ार, ठीक है। तो क्या है, दस हज़ार वॉट की बात हो रही है। तो ये क्वेश्चन हमारा 2019 की शिफ्ट में आ रखा है ना, 2019 में। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर, वायुमंडल दाब की बात हो रही है, वायुमंडल दाब के बारे में पूछा गया है कितने पास्कल की इक्वल होता है, one into ten to power five pascal, one into ten to power five pascal, ठीक है, ten into ten to power five pascal, D answer है हमारा, ten into ten to power six pascal, फिर है हमारा दस इंटू दस की पावर सात पास्कल। तो याद रखना है वायुमंडल दाब की बात करी जाए, अगर पास्कल में कन्वर्ट करके देखना है जी तो हमारा आंसर होगा पहला one into ten to power five pascal, ten to power five pascal. ये फाइव वाली पावर बिल्कुल याद रखनी है, ये आपके बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारे रेलवे के एग्जाम में ये फेवरेट क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जाता है, ठीक है जी, ये आपका फेवरेट क्वेश्चन है रेलवे का। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, व्हाट इज 746 वॉट या सेवन, 746 वॉट को क्या कहते हैं, ठीक है जी। अब इसमें क्या है, एक यूनिट है जी, यूनिट दे दिया उन्होंने, ठीक है, और कुछ नहीं है इसमें, कुछ भी इतना hard hard and fast rule नहीं है। क्या करना है, याद रखना है, एक हॉर्स पावर आपके कितने की इक्वल है, 746 वॉट की इक्वल है। तो याद रखना इसका है हमारा ए आंसर, इसका क्या है हमारा answer, that is A answer. एक हॉर्स पावर की बात हो रही है, एक किलो वाट की भी नहीं बात हो रही, एक पास्कल की भी बात नहीं हो रही। पास्कल हमारा है यूनिट ऑफ एटमॉस्फेरिक प्रेशर या वायुमंडल दाब की बात हो रही है, और जूल हमारा है ऊर्जा की यूनिट। तो ये चीज आपको याद रखनी है, ये हमारा 2018 में आ रखा है क्वेश्चन। और ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जानने के लिए, समझने के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। मैं हरजोत कौर मान आपको फिर से दोबारा मिलूंगी विद द न्यू क्वेश्चंस, और हो पाया तो हम विज्ञान के लिए एक मैराथन भी लेके आएंगे। सी यू एवरीवन.